Welcome back to Mera Apna School. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं बेटा आप लोग? सब खैरियत से हैं? तो चलिए शुरू करते हैं। लास्ट एक टॉपिक रिमेनिंग था, उसे भी हम कंप्लीट कर लेते हैं इसी chapter propagation and reflection of light को लेकर। टॉपिक है हमारे पास लीनियर मैग्निफिकेशन। टॉपिक बेटा क्या है? Linear magnification. तो ये हमारा टारगेट रहेगा, इसे हमने कंप्लीट करना है इस वीडियो के अंदर। लीनियर मैग्निफिकेशन का ताल्लुक, लीनियर कहते हैं वन डायमेंशन, ठीक है। लीनियर लेंथ का आ, जो है ना कॉन्सेप्ट भी पैदा होता है लीनियर से, साइज का कॉन्सेप्ट भी पैदा होता है, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट भी पैदा होता है। लेकिन यहाँ पर चलो हम बात कर रहे थे क्योंकि हमने प्रोपेगेशन और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के चैप्टर के अंदर उस आस्पेक्ट से अगर कहा जाए तो लीनियर मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होगा, पहले डेफिनेशन लिखें। लीनियर डेफिनेशन, लीनियर मैग्निफिकेशन की डेफिनेशन क्या हो सकती है? इट इज द रेशो, ठीक है, it is the ratio of size of the image, size of the image, size of image का मतलब, चलो पहले हम डेफिनेशन कंप्लीट करते हैं, उसके बाद फिर इससे एक रिलेशन भी बनाएंगे। It is the ratio of, uh, of size of the image to the size of object, ठीक है। एक ऐसा रेशो जो साइज ऑफ इमेज और साइज ऑफ ऑब्जेक्ट का हो, उसे हम लीनियर मैग्निफिकेशन कहते हैं। लीनियर मैग्निफिकेशन को सिंपली कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। बच्चों को लीनियर मैग्निफिकेशन एंड तक ये चैप्टर के एंड भी हो जाता है और समझ में नहीं आ रहा होता, क्योंकि असल में सही कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता। अब आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये सिंपल डेफिनेशन है। इस मैथमेटिकल डेफिनेशन में से अगर हम एक्सट्रैक्ट करें और इससे रिलेशन बनाएं तो रिलेशन हमें क्या कह रहा है, देखो रिलेशन हमें क्या बता रहा है वो हम लिखते हैं। मैग्निफिकेशन बराबर होगी, मैग्निफिकेशन बराबर होगी, इक्वल होगी किन दो चीजों के रेशो के, size of, size of image, तो यहां लिख देता हूं साइज ऑफ इमेज या साइज ऑफ द इमेज लिख लें, ठीक है, size of the image to the size of the object, object के साइज, यानी दो चीजों के साइज के रेसिप्रोकल है, दो चीजों के साइज के रे, रेशो के बराबर होती है, साइज ऑफ द इमेज और साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट। अब साइज का मतलब क्या होता है? साइज का मतलब हाइट भी हो सकती है, हाइट का साइज, और साइज का मतलब डिस्टेंस भी हो सकता है, दो पॉइंट्स के दरमियान का जो साइज है, ठीक है, इस तरह भी आप कंसिडर कर सकते हैं। अब अगर हम हाइट के एतबार से देखें कि ऑब्जेक्ट की जो हाइट है या जो इमेज की हाइट है, इमेज कहा गया कि इमेज के साइज के बराबर, तो हाइट ऑफ द इमेज, तो फिर हाइट रखना, नीचे भी हमने हाइट ही लेनी है, हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, इन दोनों का रेशो जो है वो मैग्निफिकेशन के बराबर हो गया। और अगर हम यही साइज, आ, डिस्टेंस के हिसाब से देखा जाए तो ये फॉर्मूला ऐसे बन जाएगा कि मैग्निफिकेशन बराबर हो जाएगी साइज ऑफ द इमेज तो सेम है, पर हम साइज लिखेंगे इस वक्त, हम डिस्टेंस, हम वो साइज की बात कर रहे हैं जो इमेज से लेकर पोल तक का डिस्टेंस होगा, जिसे आप साइज ऑफ द इमेज का नाम दे रहे हो क्यू, ठीक है। इसी तरह जो साइज ऑफ ऑब्जेक्ट है ये वो डिस्टेंस होगा जो ऑब्जेक्ट से लेकर पोल तक का डिस्टेंस होगा, यानी size of object from the mirror, ठीक है। तो ये आपका ऑब्जेक्ट को हम पी से रिप्रेजेंट करते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को पी आ गया, इमेज डिस्टेंस को क्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसलिए इमेज का डिस्टेंस जो है वो क्यू के बराबर हो जाएगा। तो मैग्निफिकेशन हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट के रेशियो के बराबर भी होती है, और magnification, uh, uh, image distance divide by object distance के भी बराबर होती है। डिस्टेंस के हिसाब से भी दोनों का रेशियो इसी तरह आएगा जिस तरह आपके पास इमेज के हिसाब से हाइट का रेशियो आया है। अब क्योंकि दोनों बराबर हैं तो इन दोनों को अगर हम कंपैरिजन करें तो कंपैरिजन करके हम इनडायरेक्ट, अ, डायरेक्ट वे में ये भी लिख सकते हैं कि ये आपसे सिंपली ये कह रहे हैं कि height of image height of object बराबर हो गई image distance divided by object distance के, ठीक है। तो ये रिलेशन, अ, आप लोग, अ, जहन में रखें। और एग्जैक्टली क्योंकि इसे हमने न्यूमेरिकल्स के अंदर यूज करना है लीनियर मैग्निफिकेशन के कॉन्सेप्ट को, तो ये क्लियर होना जरूरी है, इसका समझा हुआ होना बहुत जरूरी था, ठीक है। अच्छा, अब यूनिट क्या होगा? यूनिट क्या होगा? सिंबल तो मैग्निफिकेशन है, यूनिट क्या होगा मैग्निफिकेशन का, लीनियर मैग्निफिकेशन का? मैग्निफिकेशन का कोई यूनिट नहीं होता, उसकी वजह है, उसकी वजह ये कि यहां पर सिमिलर क्वांटिटीज का रेशो ले रहे हैं, size of image to the size of object. Size का मतलब ये है कि अगर, अगर आप हाइट के हिसाब से, हाइट के हिसाब से हाइट ऑफ इमेज का यूनिट मीटर हम सपोज करते हैं कि हमें मानकर, मानकर चलते हैं कि हाइट ऑफ इमेज हमें दी गई है मीटर में, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट भी हमें मीटर में दी गई है। अब क्योंकि दोनों डिवाइड हो रही है तो मीटर से मीटर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, जिससे कोई यूनिट नहीं बचेगा। इसी तरह अगर आप डिस्टेंस के एतबार से चल रहे हैं तो डिस्टेंस को भी मीटर में कैलकुलेट किया जाता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मीटर या सेंटीमीटर, ठीक है, व्हाटएवर, दो भी जो यूनिट होंगे वो सेम होंगे और सिमिलर क्वांटिटीज का जो रेशो होगा इस बुनियाद पर दोनों के यूनिट कैंसिल हो जाएंगे। तो it has, आप अब ये लिख लें कि it has no unit, it has no unit because, because it is the ratio between two similar quantities, because it is the ratio between two similar क्वांटिटीज। दो सिमिलर क्वांटिटीज के दरमियान रेशो लिया जा रहा है, यानी दोनों को हम डिवाइड कर रहे हैं और डिवाइड करने पे दोनों की यूनिट कैंसिल हो रहे हैं, इस वजह से इसका कोई यूनिट नो यूनिट होता है, कोई यूनिट नहीं होता। चलिए हम अपने लेक्चर को यहीं पर इख्तिताम करते हैं। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लें और इसे अपने पास रजिस्टर पर कॉपी करें। ओके गुड। चलिए जी, इंशाल्लाह अब हम, अ, इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स पे बात करेंगे और इंशाल्लाह बुक में मौजूद एक्सरसाइज प्रॉब्लम जितनी भी है सबको पूरा अच्छे से सॉल्व करेंगे। साथ रहिएगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।